नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम दो आर्टिकल पर चर्चा करने वाले हैं, जिसमें पहला आर्टिकल जिसका शीर्षक है the law makers must work, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से, जबकि दूसरा आर्टिकल जिसका शीर्षक है थ्री सी अप्रोच टू आत्मनिर्भरता, इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से। तो एक एक कर इन दोनों आर्टिकल पर विस्तार पूर्वक चर्चा करते हैं। सबसे पहले चर्चा करते हैं the law makers must work शीर्षक से संबंधित इस आर्टिकल पर। यह आर्टिकल जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय विकास एवं रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस आर्टिकल का आधार है विधानसभा का नियमित सत्र। अब मामला क्या है जरा ये देखिए। एक मामला है इस वर्ष के शुरुआत से संबंधित और दूसरा मामला है इस वर्ष के अंत से संबंधित। इस वर्ष की शुरुआत में राजस्थान में मुख्यमंत्री के द्वारा सत्र बुलाने से संबंधित एक सुझाव राज्यपाल को दिया गया था, परंतु राज्यपाल द्वारा इस सुझाव को ठुकरा दिया गया। वहीं इस वर्ष के अंत में केरल में मुख्यमंत्री के द्वारा एक दिवसीय सत्र को बुलाने संबंधी सुझाव राज्यपाल को दिया गया, लेकिन राज्यपाल के द्वारा केरल के मुख्यमंत्री के द्वारा दिए गए इस सुझाव को भी ठुकरा दिया गया। अगर हम विधानसभा सत्र हेतु संवैधानिक व्यवस्था की बात करें तो अनुच्छेद 174 के अंतर्गत राज्य के विधानमंडल के सत्र, सत्रावसान और विघटन का वर्णन मिलता है, जिसके अनुसार राज्यपाल समय समय पर राज्य के विधानमंडल के सदन या प्रत्येक सदन को ऐसे समय और स्थान पर जो वह ठीक समझे अधिवेशन के लिए आहूत करेगा, मतलब बुलाएगा, किंतु उसके एक सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रथम बैठक के लिए नियत तारीख के बीच छह मास का अंतर नहीं होगा। वहीं यह संवैधानिक व्यवस्था है कि सरकार की यह शक्ति है कि वह विधानमंडल के सत्र का आह्वान करे। इसके लिए मंत्रिपरिषद सत्र को बुलाने की तिथि और सत्र की अवधि का निर्धारण करती है और मंत्रिपरिषद इस निर्णय से राज्यपाल को अवगत भी कराती है कि सत्र को किस तिथि को बुलाना है और विधानसभा सत्र की अवधि कितनी होगी, और फिर राज्यपाल विधानसभा सत्र का आह्वान करता है। और मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए संवैधानिक रूप से राज्यपाल बाध्य होता है।
अब अगर राज्यपाल के द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह नहीं मानी जाती है तो फिर यह संवैधानिक संकट को उत्पन्न करता है। और केरल और राजस्थान की यह घटना संवैधानिक पद से विचलन की घटना है। अब हम पूरे देश में विधानसभा सत्र की स्थिति पर नजर डालते हैं। पिछले 20 वर्षों में देश भर में विधानमंडल के सत्र के औसत दिन की हम बात करें तो प्रति वर्ष 30 से कम दिन तक ही विधानमंडल के सत्र का आयोजन होता है। हां, कुछ राज्य अपवाद हैं जैसे केरल, उड़ीसा और कर्नाटक। और सामान्य रूप से देश भर में विभिन्न राज्यों के विधानमंडल सत्र की शुरुआत बजट सत्र से होती है और उसके बाद सत्र की ना तो कोई निश्चित तिथि होती है, ना ही कोई उसकी निश्चित अवधि होती है। और यह बात कि दो सत्र के बीच में छह माह से ज्यादा अवधि नहीं होनी चाहिए, इस संवैधानिक पक्ष की केवल खाना पूर्ति होती है। अब यहां पर यह है कि राज्य के विधानमंडलों के द्वारा नियमित सत्र को नहीं बुलाने का आखिर क्या कारण है। हमें यह पता है कि विधानमंडल चर्चा, परिचर्चा और लोगों की बातों को रखने का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है और विधानमंडल के सदस्य सरकार से संबंधित उत्तरदायित्वपूर्ण प्रश्न भी पूछते हैं। इसलिए अगर सत्र का दिन कम से कम होता है तो फिर यह सरकार को बड़ी राहत प्रदान करता है। इसके अलावा जब विधानमंडल नहीं चल रहा होता है तो इस स्थिति का लाभ उठाकर सरकार अध्यादेश जारी कर पाती है और जब सरकार विधानमंडल सत्र बुलाती है तो कम अवधि के कारण उस पर चर्चा नहीं हो पाती है। तो कुल मिलाकर यहां पर यह है कि सरकार अपने उत्तरदायित्व से पीछे हट रही है और लोकतंत्र में मनमाने रूप से विधेयकों को पारित करने का कार्य कर रही है। तो ऐसी स्थिति में क्या होना चाहिए? तो देश में शासन में सुधार के लिए विधानमंडल की भूमिका केंद्रीय होती है और विधानमंडल सरकार की नियमित रूप से जांच करती है और उस पर नजर भी रखती है। इसलिए सर्वप्रथम विधानमंडल का जो सत्र दिवस है उसमें वृद्धि करने की अत्यंत आवश्यकता है और इसके लिए वर्ष की शुरुआत में ही पूरे वर्ष के लिए सत्र आह्वान की तिथि की घोषणा कर देना एक महत्वपूर्ण कदम होगा। इसका लाभ यहां पर यह होगा कि सरकार के पास नए कानून को लाने की एक निश्चित तिथि होगी। साथ ही विधानमंडल के पास नए कानून से संबंधित विधेयक पर चर्चा करने का भी पर्याप्त समय होगा और सत्र संबंधित पूर्व निर्धारित कार्यक्रम रहने पर सत्र को बुलाने से संबंधित जो मौजूदा राजनीतिक विवाद चल रहे हैं, इन राजनीतिक विवादों पर विराम लग जाएगा। अब इस संपादकीय से संबंधित यह प्रश्न प्रश्न है कि विधानमंडल का नियमित सत्र बेहतर शासन के लिए आवश्यक है, कैसे? अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे आर्टिकल की ओर।
जिसका शीर्षक है थ्री सी अप्रोच टू आत्मनिर्भरता। यह आलेख जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय विकास एवं रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम। अब देखिए, पोस्ट पैंडेमिक दौर मतलब महामारी के बाद का यह जो दौर है, इसमें विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं या यूं कहें कि विभिन्न देशों में जो आर्थिक क्रियाकलाप हैं अब वो सामान्य हो रहे हैं, परंतु देशों में जो आर्थिक प्रदर्शन हो रहा है या विभिन्न देशों के द्वारा जो आर्थिक क्रियाकलाप किए जा रहे हैं तो उसमें बड़ा अंतर है। और उसी के आधार पर organisation of economic cooperation and development के द्वारा एक पूर्वानुमान दिया गया है जो 2021 ईस्वी के अंत तक से संबंधित है। ओईसीडी के पूर्वानुमान के आधार पर 2021 ईस्वी के अंत तक अमेरिका की अर्थव्यवस्था का आकार 2019 ईस्वी के समान हो जाएगी। चाइना के अर्थव्यवस्था का आकार जो है उसमें 10% की वृद्धि होगी और यूरोप और चीन महामारी पूर्व आर्थिक क्रियाकलाप से नीचे प्रदर्शन करेंगे और इनका यह प्रदर्शन कई वर्षों तक जारी रहेगा। रही बात भारत की, तो भारत 2021 ईस्वी के अंत तक फिर से तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था में शामिल हो जाएगा। तो वर्तमान अर्थव्यवस्था की जो स्थिति है, इसके लिए यह महत्वपूर्ण है कि आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम में कुछ नए लक्ष्यों का निर्धारण किया जाए जो भारत की वैश्विक अपेक्षाओं को पूरा करे, और इसके लिए तीन प्राथमिकताओं पर जोर देना आवश्यक है। ये तीन प्राथमिकताएं हैं। पहली प्राथमिकता वैश्विक निर्यात और एफडीआई में वृद्धि, दूसरी प्राथमिकता विनिर्माण संबंधी प्रतिस्पर्धा क्षमता में वृद्धि और तीसरी प्राथमिकता रुपए का अंतर्राष्ट्रीयकरण। और ये तीनों प्राथमिकताएं एक दूसरे से संबंधित हैं। बात करते हैं पहली प्राथमिकता की। हमें यह पता है कि निर्यात और एफडीआई के लिए यह आवश्यक है कि हाल ही में सरकार के द्वारा जिस आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम को प्रारंभ किया गया है उससे संबंधित जो शंकाएं हैं उन शंकाओं का निवारण हो या आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम का अर्थ स्पष्ट हो, क्योंकि अर्थशास्त्रियों का एक खेमा यह कहता है कि आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम आयात प्रतिस्थापन नीति का ही एक रूप है। हमें यह पता है कि 1991 से पूर्व घरेलू उद्योगों को संरक्षण एवं आत्मनिर्भरता को प्राप्त करने के लिए आयात प्रतिस्थापन की नीति भारत सरकार के द्वारा अपनाई गई थी।
जिसमें आयातित वस्तुओं की प्रतिवर्ष के आधार पर संख्या को सीमित कर या आयातित वस्तुओं पर उच्च सीमा शुल्क लगाकर उन वस्तुओं को हतोत्साहित किया जाता था। परिणाम यह हुआ कि घरेलू उद्योग के समक्ष प्रतिस्पर्धा की कमी हो गई, जिससे घरेलू उत्पाद की गुणवत्ता कम हुई और वैश्विक प्रतिस्पर्धा का सामना करने में ये उत्पाद असमर्थ हुए थे। तो हमने यहां पर बात की कि अगर निर्यात और एफडीआई इन दोनों में वृद्धि करनी है तो इसके लिए यह जरूरी है कि आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम के अर्थ को सरकार स्पष्ट करे, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में वृद्धि और निवेश में होने वाली वृद्धि ही जीडीपी में वृद्धि या प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि की कुंजी है। नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया की एक पुस्तक है जिसका नाम है फ्री ट्रेड एंड प्रॉस्पेरिटी। इस पुस्तक में इन्होंने 1960 से 2013 ईस्वी की अवधि में 200 देशों के द्वारा जो आर्थिक प्रदर्शन किया गया उन आर्थिक प्रदर्शनों का विश्लेषण किया गया है। अरविंद पनगड़िया ने यह पाया कि व्यापार और प्रति व्यक्ति आय में प्रत्यक्ष संबंध है, क्योंकि 1960 से 2013 ईस्वी की अवधि में जिन देशों में वृद्धि दर उच्च रही वहां यह पाया गया कि व्यापार और जीडीपी का अनुपात भी उच्च है। और एफडीआई के संदर्भ में भी यही बात पाई गई, क्या कि जहां उच्च एफडीआई है वहां प्रति व्यक्ति आय या पर कैपिटा इनकम भी ज्यादा है। परंतु भारत के अगर प्रदर्शन की हम बात करें तो जीडीपी में वस्तु सेवा निर्यात की भागीदारी जो 2011 ईस्वी में 24.5% थी, वह घटकर 2019 में 18.7% हो गई। और वैश्विक स्तर पर वस्तु सेवा निर्यात में भारत की भागीदारी मात्र 2.2% है, जबकि चीन की भागीदारी कितनी है? 10.6%। मतलब कि वस्तु सेवा निर्यात की भागीदारी के मामले में चीन का आकार भारत की तुलना में 5 गुना है। और एक रोचक बात यहां पर यह है कि 2008 ईस्वी से व्यापार और जीडीपी अनुपात की अगर हम बात करें तो भारत का आकार चीन से ज्यादा बड़ा है, परंतु भारत में क्या प्रवृत्ति देखी जा रही है वैश्विक व्यापार में कि यहां पर निर्यात की तुलना में आयात ज्यादा है। भले ही व्यापार का आकार जीडीपी के स्तर पर भारत का जरूर चीन से बड़ा है। तो नए दृष्टिकोण के तहत आवश्यकता इस बात की है कि उच्च क्षमता वाले विनिर्माण क्षेत्र जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स, वस्त्र, परिधान, दवाई आदि के निर्यात को प्रोत्साहन दिया जाए। उसके अलावा सेवा क्षेत्र जिसमें कि आईसीटी मतलब इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, स्वास्थ्य, इन जैसे सेवा क्षेत्र जिनका उच्च मूल्य होता है कि निर्यात को प्रोत्साहन दिया जाए। एफडीआई के संदर्भ में जी ट्वेंटी देशों का विश्लेषण यह बताता है कि 1990 से 2019 की अवधि में भारत में एफडीआई के प्रवाह में 20.3% की वृद्धि हुई है और वैश्विक स्तर पर अगर एफडीआई के प्रवाह का आकलन हम मूल्य के आधार पर करें तो फिर भारत का स्थान नौवां है। अब हम बात करते हैं दूसरी प्राथमिकता की। देखिए, निर्यात में वृद्धि हो और एफडीआई का अंतर प्रवाह हो तो इसके लिए यह आवश्यक है कि भारतीय उत्पाद में वैश्विक प्रतिस्पर्धा की सामना करने का क्षमता हो, और यह संभव है कब? तब जबकि अवसंरचना निवेश खासकर ऊर्जा और परिवहन के क्षेत्र में निवेश में वृद्धि हो और कंपनी पर अनावश्यक नियम संबंधी अनुपालन का भार कम हो, ताकि एक बेहतर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का वातावरण तैयार हो सके। कोविड नाइनटीन महामारी ने एक काम किया है, वह क्या किया है कि ग्लोबल वैल्यू चेन का स्थानांतरण कर दिया है। तो भारत के लिए अब यह एक अवसर है कि मल्टीनेशनल्स कंपनी को भारत आकर्षित करे, साथ ही ग्लोबल वैल्यू चेन के संदर्भ में भारतीय कंपनियों की भागीदारी में वृद्धि हो और भारतीय कंपनियों की ग्लोबल वैल्यू चेन के संदर्भ में भागीदारी में वृद्धि हो तो इसके लिए यह जरूरी है कि भारतीय कंपनियों की तकनीकी क्षमता में वृद्धि हो, साथ ही साथ कौशल क्षमता में भी वृद्धि हो। अब जब हम बात करते हैं ग्लोबल वैल्यू चेन की, तो देखिए ग्लोबल वैल्यू चेन या ग्लोबल सप्लाई चेन, इसका अर्थ है वस्तु सेवा का उत्पादन एवं उसकी पूर्ति, वितरण एवं बिक्री के बाद के क्रियाकलाप के मध्य वैश्विक स्तर पर समन्वय की स्थापना, यही कहलाता है ग्लोबल वैल्यू चेन और ग्लोबल सप्लाई चेन। इसके अलावा देखिए कि भारतीय उद्योगों को इंडस्ट्री 4.0 को अपनाने के लिए भी प्रोत्साहित करना चाहिए या उनको प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। इंडस्ट्री 4.0 का क्या अर्थ है? तो यह औद्योगिक क्रांति का नया चरण है जो मुख्य रूप से मशीन लर्निंग, ऑटोमेशन और इंटरनेट ऑफ थिंग्स पर केंद्रित है। अब हम बात करते हैं तीसरी प्राथमिकता की जो करेंसी इंटरनेशनलाइजेशन से संबंधित है। क्या होता है करेंसी इंटरनेशनलाइजेशन?
तो किसी देश द्वारा सीमा पार आर्थिक गतिविधियों में घरेलू मुद्रा के प्रयोग को बढ़ावा देना, यही कहलाता है करेंसी इंटरनेशनलाइजेशन। व्यापार और निवेश में वृद्धि को अंतर्राष्ट्रीय लेन देन में रुपए के प्रयोग को अगर बढ़ावा दिया जाता है तो फिर यह व्यापार एवं निवेश की वृद्धि में एक बेहतर पूरक का कार्य करेगा। और अगर यह किया जाता है, मतलब ये कि अगर वैश्विक व्यापार में लेन देन अगर रुपए में किया जाता है तो फिर यह कदम विदेशी मुद्रा संबंधी बाहरी संकट से देश की अर्थव्यवस्था को बचाएगा। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है चीन, जिसके 2019 ईस्वी के कुल सीमा पार सेटलमेंट में 38.1% वो सेटलमेंट किसमें किया गया था? चीन की घरेलू मुद्रा रेनमिनबी में। तो भारत के दृष्टिकोण से जो ट्रेड सेटलमेंट है उसमें रुपए के प्रयोग को दो तरीके से बढ़ावा दिया जा सकता है, एक क्षेत्रीकरण के स्तर से और दूसरा अंतर्राष्ट्रीयकरण के स्तर से। क्षेत्रीकरण के स्तर से देखिए क्या किया जा सकता है। तो नेपाल, भूटान सहित भारतीय उपमहाद्वीप क्षेत्र में मौजूद देशों के साथ जो मौजूदा व्यापारिक प्रणाली है उसको मजबूत किया जाए और जो भी आर्थिक लेन देन हो रहे हैं उसमें रुपए को आधार बनाया जाए। और अंतर्राष्ट्रीयकरण के स्तर पर यह किया जा सकता है कि वैश्विक स्तर पर प्रमुख देशों के साथ रुपए आधारित व्यापारिक समझौता भारत के द्वारा किया जाए। अगर रुपए के करेंसी इंटरनेशनलाइजेशन को बढ़ावा मिलता है और रुपए को वैश्विक स्तर पर स्वीकार्यता मिलती है तो फिर भारत का अगला कदम होगा आईएमएफ के एसडीआर बास्केट में रुपए को शामिल करना। एसडीआर यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट्स। आप कमेंट सेक्शन में यह बताएं कि वर्तमान एसडीआर बास्केट में कितनी और कौन सी अंतर्राष्ट्रीय मुद्राएं शामिल हैं। हां, फिर हम आगे बढ़ते हैं कि भारतीय रुपया एसडीआर बास्केट में शामिल हो, इसके लिए कुछ शर्तों का पालन करना होगा, जैसे 5 वर्ष से ज्यादा के समय के लिए बड़ी मात्रा में भारत को निर्यात के स्तर पर बेहतर प्रदर्शन करना होगा और रुपए की मांग प्रमुख विदेशी विनिमय बाजार में भी होनी चाहिए। तो निष्कर्ष रूप में हम यहां पर यह बात कह सकते हैं कि आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम के अंतर्गत भारत सरकार को थ्री सी यानी कि कॉमर्स, कॉम्पिटिटिवनेस और करेंसी इंटरनेशनलाइजेशन पर फोकस करना चाहिए, तभी पोस्ट पैंडेमिक की इस नई वैश्विक व्यवस्था में भारत की स्थिति मजबूत होगी। अब इस आर्टिकल से संबंधित यह प्रश्न प्रश्न है, आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम पोस्ट पैंडेमिक नई वैश्विक व्यवस्था में भारत के लिए कैसे लाभदायक हो सकता है?
इस प्रकार आज के संपादकीय से संबंधित इस वीडियो में हमने दो आर्टिकल पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.